असलाम अलेकुम दोस्तो आज के इस वीडियो में हमारे पास SimTech का एक बैटरी चार्जर है जिसको मैं इस वीडियो में रिपेर करूँगा दोस्तो बैटरी चार्जर पर मुक्तलब फाल्ट पर मेरे वीडियो मुझूद है अगर आपने नहीं देखे तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौझूद है आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ से वो वीडियो वाच कर सकते हैं दोस्तो आज के इस वीडियो में हमारे पास SimTech का एक बैटरी चार्जर है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ के इसमें क्या प्राबलम है दोस्तो जब भी हम इसको 220 में कनेक्ट करते हैं तो यह चलना स्टार्ट हो जाता है और बैटरी वाले टेर्मिनल पर हमें 6 वोल्ट देखने को मिलते हैं यह वोल्ट हमारी बैटरी को चार्ज करने के लिए बहुत कम है इस पर हमारी बैटरी चार्ज ही नहीं होगी तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि यहां पर 6 वोल्ट मौझود है जब के यह चार्जर 12 या फिर 15 वोल्ट का होता है तो इस चार्जर को ठीक करने के लिए हमें इस चार्जर को खुलना होगा तो सबसे पहले मैं इसका ठकन खुल लेता हूँ दोस्तों से गुजारिश के इस वीडियो को लाइक कर दे और चेनल को सबस्क्राइब कर दे ताकि इसी information वाली वीडियो आप तक पहुचते रहे दोस्तो अगर वीडियो के बारे में आपका कोई सवाल है या फिर charger का कोई ऐसा fault है तो आप उसके बारे में मुझसे comment में comment करके पूछ सकते हैं दोस्तो ये देखें इसमें एक यहां पर variable resistor लगा होता है जो के 10K का होता है वो resistor इसमें नहीं लगा हुआ और उसके बाद दूसरी side पर ये जहां पर regulator लगा है इस variable के बिलकुल सामने ये देखें ये यहां पर LT 431 ये यहां पर एक regulator लगा होता है जो के दिखने में बिलकुल transistor की तरह होता है ये आपको change कर देना है और उसके बाद अगर आपका charger फिर भी ठीक नहीं होता तो फिर ये जहां पर दो PC 817 लगे होते हैं आप इनको भी change कर दें तो दोस्तों circuit board बाहर निकालने के बाद ये जो बड़ा केपेस्टर लगा होता है इस केपेस्टर में charge होती है इसमें से current आप निकाल दें तो चलिए दोस्तों हम इस variable को निकाल कर इसकी जगा पर दूसरा variable लगा देते हैं ये देखें ये 10 के एका variable है जो मैं इस पर लगा रहा हूं तो दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा fast कर देता हूं ताके ये वीडियो ज्यादा लंबा ना हो दोस्तों से गुजारिश के मेरे इस वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताके ऐसी information वाली वीडियो आप तक पहुचती रहे तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने variable को change कर दिया है अब बारी आती है कि इस LT 431 regulator जो के देखने में एक transistor की type होता है तो इसको भी हम change कर देंगे इसको change करने के बाद फिर हम इसको start करके देखेंगे कि ये अगर ठीक हो गया है तो हमें PC 817 change करने की जरूरत ही नहीं होगी बारी आती है चलिए चला कर देखते हैं यह देखें दोस्तों हमारा फेन बिल्कुल स्टार्ट हो गया है अब मीटर लेकर मैं आपको वॉल्टेज के वॉल्टेज चेक करवाता हूं कि अब कितनी वॉल्टेज है यह देखें दोस्तों यह देखें हमारे चार्जर की वॉल्टेज बिल्कु प्राब्लम है तो आप इस तरह उसको ठीक कर सकते हैं अगर आउट्पट वॉल्टेज बिल्कुल कम आ रही है तो आप इस वेरियेबल या फिर इस टी एल 431 को चेंज करेंगे अगर इन दोनों चेंज करने से भी फिर भी हमारी वॉल्टेज 15 वॉल्ट तक नहीं आती तो फिर आप इस PC 817 को चेंज कर देंगे ज्यादा तर प्राब्लम इस टी एल 431 की होती है आपको PC 817 चेंज करना नहीं पड़ेगा तो दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे अश्च्छी खेंब कर देंगे सकते छेंगोंके प्राब्स कर दोपके कर दो मत